Hello students, welcome to Science Delight. Matter matter everywhere, we just have to find, right? तो अब यहाँ पर फर्स्ट चैप्टर तो हमने ख़त्म कर दिया अपना, Matter इन आवर सराउंडिंग। अब ये देखना है कि जो हम Matter आसपास में देखते हैं क्या वो प्योर है। दूध वाला आएगा, दूध प्योर है मैम, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है, भले उसमें पानी ज़्यादा मिलाया हो, ठीक है, दूध कम पानी ज़्यादा हो। मसाला वाला आएगा, बोलेगा मसाला बहुत ज़्यादा है, मसाला बहुत प्योर एक नंबर है, भले ही उसमें मिट्टी का चूरा मिलाया हो, प्योर तो है। अब यही तो जानना है कि जो हम प्योर एक्चुअल में बोल रहे हैं वो क्या सच में प्योर है या नहीं, है कि नहीं। भाई क्वेश्चन करना है, के टू है अपना रूल, क्यों और कैसे। प्योर है तो बताओ, दूध वाले को पूछो, अगले दिन से आना छोड़ देगा, क्यों प्योर है, कैसे बोल दिया प्योर है। यही चीज़ हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। देखो यहाँ पर दूध है, पानी है, जूस है, मिट्टी है, ठीक है, मिट्टी से जुड़े हुए रहना। अब यहाँ पर और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं, आप देखते हो, आप डेली खाते हो पीते हो, ठीक है, जो आप सांस ले रहे हो क्या वो प्योर है? हम बोलते हैं भाई कार्बन डाइऑक्साइड इतना बढ़ गया है एटमॉस्फेयर में कि सांस लेना दूभर हो गया है, लेकिन सांस तो फिर भी हम ले रहे हैं, ठीक है, तब तो नहीं बोलते कि प्योर है या नहीं है, ठीक है। तो क्या-क्या चीज़ें प्योर हैं, कैसे कैसे वो प्योर होती हैं, ठीक है, उसकी बात इस चैप्टर में करेंगे, ठीक है। और जो चीज़ प्योर नहीं है क्या उसको प्योर बनाया जा सकता है, उसकी भी बात करेंगे, ठीक है। तो चलो शुरू करते हैं यहाँ से। Matter, एक एक करके यहाँ पर से हम उसकी बात करते हैं। Matter की अगर मैं बात करूँ, Matter क्या होता है भाई? एनी substance, रिवाइज किया है भाई, ठीक है, एनी substance रिवाइज करना, हाँ, substance which have what, which have mass and occupy, occupies space, occupies space, जो स्पेस ऑक्यूपाई करे और जिसका अपना मास हो, Matter होता है। Matter कितने टाइप का? Matter है भाई हमारे पास दो टाइप के, कौन कौन से? Pure substance and mixture. आगे हम एक ही करके बात करेंगे, या तो Matter प्योर होगा या Mixture होगा। प्योर जो substance है वो भी दो टाइप का होगा, एलिमेंट और Compound, ठीक है। और जो Mixture है वो भी दो टाइप का होगा, हेट्रोजीनियस Mixture और होमोजीनियस Mixture, ठीक है। और जो Elements हैं वो भी तीन टाइप के हैं, metal, Non-metal and Metalloid. एक एक करके इनके बारे में स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे किसकी? Pure substance की। तो Pure substance, कैसे कोई substance प्योर होगा, कैसे पता लगेगा? If a substance that has fixed chemical composition throughout is called pure substance. Fixed composition throughout, ना फिक्स्ड एलिमेंट बोला है ना फिक्स्ड मॉलिक्यूल बोला है। मतलब अगर पानी है, अग, सॉरी, अग, मतलब अगर पानी है एच टू ओ है, ठीक है, और एक ग्लास है उसमें क्या है, एच टू ओ भरा हुआ है, राइट, यहाँ पर ये एच टू ओ भरा हुआ है, तो ये हम बोलेंगे प्योर है। अब आप एक बात बताओ, जो टैप वाटर होता है क्या वो प्योर वाटर होता है? तो आप बोलेंगे सर नो, इल्ले, नेगेटिव। क्यों? उसमें बहुत सारे आयंस मिलाए जाते हैं, ठीक है, वाटर को प्यूरिफाई किया जाता है with various ions, chloride, fluoride, magnesium, बहुत सारे आयंस होते हैं उसमें, Metal, सोडियम, टेस्ट लाने के लिए, ठीक है। तो जो एच टू ओ होता है, अगर आप प्योर एच टू ओ निकालेंगे, ठीक है, तो जैसे डिस्टिल्ड वाटर होता है, ठीक है, वो प्योर एच टू ओ है, उसमें कोई सॉल्ट्स नहीं है। लेकिन जो हमारे टैप वाटर होता है वो इम्प्योर है, वो Mixture में आ जाता है। Got it. Next, chemical elements, ठीक है, सल्फर, टिन, डायमंड प्योर है। ओके, जितने भी Elements आपके पास आते हैं, आपने 118 Elements के नाम सुने हुए हैं, 118 Elements क्या है, प्योर होते हैं, ठीक है। कंपाउंड्स में शुगर, वाटर, बेकिंग सोडा, ठीक है, बेकिंग सोडा का formula N A H C O three, ये है आपका क्या, बेकिंग सोडा, ठीक है, क्रिस्पी पकौड़ा, राइट। चलो अब यहाँ पर एक बात बताता हूँ, एन ए सी एल नमक, एन ए सी एल, अगर एन ए सी एल की अगर मैं बात करूँ तो क्या ये प्योर है? बिल्कुल प्योर है। लेकिन आयोडाइज्ड सॉल्ट, ये क्या हो गया, Mixture, आयोडीन आ गया ना, एन ए सी एल के साथ आयोडीन आ गया, दो अलग अलग कंपोनेंट हैं तो Mixture में आ जाएगा। ओके, क्रिस्टल्स में देखो सॉल्ट, अगर सिर्फ सॉल्ट है तो okay, protein crystals, copper sulphate crystal, K M N O four के क्रिस्टल, राइट। कॉपर सल्फेट का कलर बताओ भाई फटाफट। कॉपर सल्फेट का कलर होता है नीला, blue. Potassium permanganate K M N O four का, के एम एन ओ फोर का भाई बताओ बताओ, बताया हुआ है भाई, ऐसा नहीं है। के एम एन ओ फोर का कलर क्या बताया था, वॉयलेट से पिंक कलर, आप कुछ भी बोल सकते हो। अगर बहुत ज़्यादा कंसंट्रेटेड है तो वॉयलेट, बहुत ज़्यादा डाइल्यूट है तो पिंकिश दिखेगा, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं।
Example of pure substance देखो, gold metal, copper wire, sugar, salt, hydrogen gas, diamond, ये सब क्या है? Pure substance है। Types of pure substance, types of pure substance. Pure substance के दो टाइप, एलिमेंट और Compound. अब क्या है Elements और क्या है Compound, उनकी भी बात करते हैं। एलिमेंट, एलिमेंट आपने देखे होंगे। एलिमेंट क्या होते हैं? An element is a pure substance consisting of only of atoms that all have same number of protons in their atomic nuclei. Clear? अगर मैं यहाँ पर बात करता हूँ हाइड्रोजन गैस की, तो वहाँ पर हाइड्रोजन गैस में सब जितने भी हाइड्रोजन के एटम होंगे उनमें एक प्रोटॉन दूसरे हाइड्रोजन के एक प्रोटॉन के साथ बॉन्डेड होगा, आपस में जुड़े हुए होंगे जितने भी, चाहे वो पूरा गैस सिलेंडर ही क्यों ना है, चाहे वो पूरा गैस सिलेंडर ही क्यों ना है। ठीक है, सिलेंडर बहुत बेकार बन गया, चलो कोई बात नहीं, लेकिन हमें इसे समझना है, समझ गए ना। ठीक है, वैसे ही सोडियम Metal, तो सोडियम Metal की आपने एक ब्रिक ली, ठीक है, एक टिकिया ली, यहाँ पर सोडियम Metal है, तो यहाँ पर जितने भी एटम्स होंगे ना, जितने भी एटम्स होंगे सब किसके होंगे? सोडियम के होंगे। सबके पास सोडियम का एटॉमिक नंबर 11 और एटॉमिक मास 23, तो सबके पास प्रोटॉन कितने होंगे? 11, इलेक्ट्रॉन कितने होंगे? 11, और न्यूट्रॉन कितने होंगे? 12। तो जितने भी Elements हैं, जितने भी Elements हैं उनमें यही रहेगा। बात समझ में आया एलिमेंट की? हर एक एलिमेंट, चाहे वो किसी का भी हो, आयरन से लेके कॉपर से लेके गोल्ड से लेके कोई भी, ठीक है, अगर उसमें प्रोटॉन, सारे एटम्स में प्रोटॉन्स, इलेक्ट्रॉन्स और न्यूट्रॉन्स सेम है तो वो एलिमेंट कहलाएगा। ठीक है, चलो element, metal, non metal, metalloid and noble gases, एक एक करके डिस्क्राइब करते हैं। Metal, एलिमेंट में Metal, Metal मतलब ऐसे Elements जिनकी एबिलिटी होती है इलेक्ट्रॉन्स को लूज करने की, वो मेटल्स कहलाते हैं। अब किसी से मत बोलना क्योंकि आगे मैं फिर पूछूँगा। ठीक है, मेटल्स क्या होते हैं? Those elements which have the ability to lose electron, ऐसे Elements जिनकी एबिलिटी है इलेक्ट्रॉन को लूज करने की, वो मेटल्स कहलाएँगे। ठीक है, जैसे एग्जाम्पल, एग्जाम्पल दो सर, क्या कैसे कुछ भी बोलते हो, ठीक है, तो एग्जाम्पल लो सर। एग्जाम्पल है सोडियम, तो सोडियम इजीली इलेक्ट्रॉन रिमूव कर देता है और क्या बनाता है? Sodium ion, sodium ion. Magnesium M G plus two, कैसे बनता है भाई M G plus two? Magnesium जब दो इलेक्ट्रॉन लूज करता है तो मैग्नीशियम, तो इलेक्ट्रॉन लूज कर रहा है तो क्या हो गया, Metal. Non-metal जस्ट उल्टा, जो इलेक्ट्रॉन गेन करे, element which have the ability to gain electron. Sir example, example sir, ठीक है। तो एग्जाम्पल देखो Non-metal का, ऑक्सीजन है, ये दो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करेगा, क्या बना देगा, ऑक्साइड ओ टू माइनस, ठीक है, ये हो गया। फिर फ्लोरीन है, इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करेगा, फ्लोराइड बना देगा एफ माइनस। तो ये सब क्या हो गए, एग्जाम्पल हो गए। Metalloid, Metalloid जनरली ऐसे कंपोनेंट होते हैं जिसमें which have preponderance of properties between, किसके साथ, mixture of metals and non metals, mixture of metals and non metal, मतलब Metal की भी प्रॉपर्टी शोज करेंगे और Non-metal की भी प्रॉपर्टी शो करेंगे, वो क्या कहलाएँगे, Metalloid कहलाएँगे, राइट। अब देखो जरा, ये है, ठीक है, ये सिलिकॉन हो गया, जर्मेनियम हो गया, आर्सेनिक हो गया, स्टीबियम हो गया, टेल्यूरियम हो गया, ये सब क्या है, मेटलॉइड्स। बात समझ में आए आपके? पक्का आगे बढ़ सकता हूँ? चलो, मेटलॉइड्स क्या हो गए, जो मेटल्स और Non-metal दोनों की प्रॉपर्टीज क्या करे, शो करे। Noble gases, अगर Noble gases की बात करते हैं, Noble gases क्या होंगी? Noble gases वो गैसेस हुई जो क्या करेंगी, जो नोबल, नोबल मतलब शांत, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बोला सर आग लग गई, रिएक्ट होना है, नहीं, बिल्कुल नहीं होना है, शांत एकदम, ठीक है, रिलैक्स रहेंगी, उनसे कोई मतलब नहीं दुनियादारी से, रिएक्ट करती ही नहीं है वो नोबल गैस, ठीक है। Noble gas, any group of rare gases includes helium, neon, argon, krypton, xenon and radon. ये क्या है, great stability and low reaction rates, ठीक है। देखो कौन कौन सी भाई, helium, neon, argon, krypton, xenon, radon, ठीक है। ये दोनों तो थोड़ा सा रिएक्टिव भी हो सकती हैं, लेकिन लीस्ट रिएक्टिव होती हैं ये सारी की सारी, इसीलिए इन्हें कहा, कहा जाता है नोबल गैस। ये रिएक्ट करेंगे नहीं। ये पीरियोडिक टेबल में ग्रुप नंबर 18 में आती हैं। देखो ये रही एकदम हाईली नोबल, ठीक है, helium, neon, argon, krypton, xenon, radon. Oganesson है लेकिन उगोनेजियम को मानते नहीं है, ठीक है। ये वाले आप याद रखना, उसमें से भी जीनॉन का भी रिएक्शन होता है, कैसे होता है वो बाद में बात करेंगे भाई, जीनॉन रिएक्ट करती है, ठीक है, नोबल नहीं है, ठीक है। तो नोबल गैस में भी आगे धीरे धीरे आएँगे एक्सेप्शन, जैसे जैसे आप डिटेल में आगे आगे पढ़ते जाओगे ना, तो जीनॉन, रेडॉन, इवन क्रिप्टॉन भी रिएक्ट कर जाती है, ठीक है, किसी से कहना मत, क्रिप्टॉन रिएक्ट करती है, ठीक है। तो आगे बात करते हैं। तो ये हो गए Elements कितने तरह के, चार तरह के, metal, non metal, metalloid, noble gases.
ठीक है सर, आपने कहा, हमने मान लिया। ठीक है, नेक्स्ट कंपाउंड्स भाई। कंपाउंड्स क्या हुए? Compounds are the chemical substances made up of two or more elements that are chemically bounded together in a fixed ratio. ठीक है, that are together fixed ratio से बाउंड होंगे। एग्जाम्पल देखो जो सर, बिना बिना उसके तो कहाँ पता लगता है। सर ने बोला क्यों कैसे, तो करना तो है ही। तो भाई एच टू ओ देख लो, वाटर, वाटर में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का रेशियो देखो, हाइड्रोजन दो और ऑक्सीजन क्या है, एटॉमिक मास का रेशियो देखना है। ओके, एटॉमिक मास के हिसाब से हाइड्रोजन का दो हो गया और ऑक्सीजन का हो गया सिक्सटीन, यानी अगर इसको काटेंगे तो two one is to eight का। तो दुनिया में या एक ग्लास में भी अगर आप देखो तो जितने भी वाटर मॉलिक्यूल होंगे, जितने भी वाटर मॉलिक्यूल होंगे उन सब का हाइड्रोजन इज टू ऑक्सीजन का एटॉमिक मास का रेशियो, ये ये क्या है, मास ऑफ या sorry ratio of atomic masses, ratio of atomic mass, atomic mass, ratio of atomic mass क्या हो जाएगा, one is to eight, one is to eight. Clear है ना? ठीक है, एग्जाम्पल वाटर हो गया, अमोनिया हो गया, सी ओ टू हो गई। एच टू ओ टू का नाम क्या होगा भाई, हाइड्रोजन पेरोक्साइड, परऑक्साइड। इसमें एक और इंटरेस्टिंग बात है, ओ टू माइनस टू ये होता है परऑक्साइड, राइट। आगे बहुत सारी चीज़ें, बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं बच्चे, ठीक है। ऑक्सीजन बहुत टाइप का होता है, सुपर ऑक्साइड भी हम पढ़ेंगे, परऑक्साइड भी हम पढ़ेंगे, ठीक है, ऑक्सोनियम आयन भी पढ़ेंगे, ठीक है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो यहाँ पर कंपाउंड्स क्या हुए, compound जैसे पानी है, नमक है, आपके पास अमोनिया है, ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड है, नाइट्रोजन है, ठीक है। दुनिया में बस उनकी कंपोजिशन हमेशा फिक्स रहनी चाहिए। जैसे अमोनिया है, अमोनिया की बात करते हैं तो नाइट्रोजन और हाइड्रोजन का रेशियो देखिए कितना होगा। तो अमोनिया में नाइट्रोजन और हाइड्रोजन, नाइट्रोजन होता है 14 और हाइड्रोजन होता है 3। तो दुनिया में जितना भी अमोनिया मॉलिक्यूल होगा ना, उसमें नाइट्रोजन और हाइड्रोजन का रेशियो कितना होगा एटॉमिक मास का, फोर्टीन इस टू थ्री रहेगा, ठीक है। अगर मैं सी ओ टू की मैं बात करता हूँ तो सी ओ टू में कार्बन और ऑक्सीजन का रेशियो देखो, कार्बन का होता है 12, ऑक्सीजन का होता है कितना, यहाँ पर 16 होता है, सिक्सटीन टू थर्टी टू हो गया, ओ टू है ना थर्टी टू, ठीक है। तो यहाँ पर कितना रेशियो हो जाएगा, four is to four three four नहीं थ्री इस टू एट, फोर से काट दिया, थ्री इस टू एट का रेशियो। दुनिया में जितने भी सी ओ टू मॉलिक्यूल होंगे उसमें कार्बन और ऑक्सीजन के एटॉमिक मास का रेशियो कितना हो जाएगा, three is to eight carbon dioxide में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, चलो देखो आज हमने Pure substance पूरा खत्म किया। तो Pure substance एक बार क्विक रिवीजन, Matter, Matter के दो types, pure substance, mixture. Pure substance के फर्दर दो type, element, compound. Pure substance क्या था, जो एक ही तरह के Matter से मिलके बना हो, एक ही तरह के मटेरियल से मिलके बना हुआ हो। और एलिमेंट क्या था, जो एक ही तरह के एटम से मिलके बना हो। कंपाउंड्स क्या थे आपके पास, जो एक ही तरह के क्या मॉलिक्यूल से मिलके बने हुए हों, या आप बोल सकते हो जिनमें मॉलिक्यूल का रेशियो क्या हो, फिक्स हो, राइट। फिर Elements की बात की थी तो तीन चार तरह के थे बेसिकली, वैसे जनरली तीन बोलते हैं लेकिन चलो चार तरह के थे। कौन कौन से? सबसे पहले Metal, Non-metal, Metalloid और Noble gases. Metal जो इलेक्ट्रॉन लूज करें, Non-metal जो इलेक्ट्रॉन गेन करें, Metalloid जो दोनों प्रॉपर्टीज शो कर सकते हैं, और Noble gases. Noble gases क्या होती हैं? जो रिएक्ट नहीं करती हैं जनरली। ओके, आई होप यहाँ तक आपका फर्स्ट लेक्चर आपको समझ में आया हो, ठीक है। आगे बहुत सारी चीज़ें हैं, Mixture है, Mixture के बाद Mixture के टाइप्स हैं, होमोजीनियस हेट्रोजीनियस Mixture, उसके एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है। फिर उसके बाद बहुत सारी चीज़ें हैं, ठीक है, सॉल्यूशंस हैं डिफरेंट टाइप्स के, कोलॉइड्स हैं, सस्पेंशंस हैं, ठीक है, टिंडल इफेक्ट है, प्योरीफिकेशन है। इस चैप्टर में बहुत मज़ा आने वाला है, ठीक है। तो इसीलिए please please share and subscribe करते रहें, लाइक करते रहें, लाइक्स बनते रहने चाहिए, शेयर सब्सक्राइब होने चाहिए, अपने दोस्तों को बताओ। ओके, तब तक के लिए okay, bye bye, take care.